नमस्कार, मैं हूं शुभे और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में एक ही स्थान पर तीन साल से अधिक पदस्थापित अधिकारियों का अब तबादला किया जाएगा। आपको बता दें कि 2021 में हो रहे पंचायत चुनाव को लेकर ये तैयारी की जा रही है। इनमें बीडीओ, एसडीओ और तमाम ऐसे अधिकारी शामिल होंगे। इसके अलावा क्या कुछ खबर है, आपको विस्तार में बताते हैं। bihar में तीन साल से अधिक समय से एक ही स्थान पर पदस्थापित अधिकारियों का तबादला जल्द होगा। राज्य में पंचायत आम चुनाव 2021 को लेकर ऐसे अधिकारियों का तबादला किया जाएगा। इनमें बीडीओ, सीओ और एसडीओ शामिल होंगे। bihar राज्य निर्वाचन आयोग के तत्वाधान में अप्रैल मई के बीच पंचायत आम चुनाव 2021 होना है। इस चुनाव के तहत मुखिया, सरपंच, वार्ड सदस्य, पंच, पंचायत समिति सदस्य और जिला परिषद सदस्यों का चुनाव होना है। आयोग के सूत्रों के अनुसार वैसे पदाधिकारी या कर्मी जिनके खिलाफ लापरवाही बरतने का आरोप है या फिर उन, उनके ऊपर कोई आरोप है तो उनका भी तबादला एक स्थान से दूसरे स्थान पर किया जाएगा। ये सभी पदाधिकारी ग्रामीण विकास विभाग, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग और सामान्य प्रशासन विभाग से संबंधित हैं। गौरतलब है कि आयोग ने पंचायत चुनाव के लिए तैयार हो रही मतदाता सूची में गड़बड़ी की शिकायतों को गंभीरता से लिया और सख्ती दिखाई है। साथ ही निर्देश दिया है कि सभी बीडीओ को मतदाता सूची के प्रकाशन के वक्त यह लिखित प्रमाण देना होगा कि ये सही है। मतदाता सूची का प्रकाशन 19 फरवरी को होना है। तो आपको बता दें कि राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से पंचायत चुनाव को लेकर पूरी तैयारी की जा चुकी है, लेकिन इन सब के बीच अधिकारियों को लेकर ये सूचना है कि अब अगर आप तीन साल से ज्यादा वक्त के लिए एक ही स्थान पर पदस्थापित हैं तो आपका तबादला किया जाएगा, या फिर अगर आप पर किसी भी तरह के गंभीर आरोप हैं, किसी गलती के आरोप हैं, तो भी आपका तबादला किया जा सकता है। इतना ही नहीं, आपको बता दें कि पंचायत चुनाव को लेकर मतदाता सूची के प्रकाशन की गड़बड़ी की खबर सामने आई थी। उसके बाद राज्य निर्वाचन आयोग ने एक कड़ा एक्शन लिया और ये कहा कि तमाम जो अधिकारी हैं, खास करके जो बीडीओ हुए, उनको मतदाता सूची के प्रकाशन के पहले इस बात की पुष्टि करनी होगी कि ये पूरी मतदाता सूची बिल्कुल ठीक-ठाक है, इसमें कोई भी गड़बड़ी नहीं है। जो फाइनल सूची है उसका प्रकाशन 19 फरवरी को होना है। साथ ही साथ आपको बताते चले कि मार्च से लेकर मई के महीने के बीच में पंचायत चुनाव संपन्न कराए जाएंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।